रूस यूक्रेन की जंग में असली विजेता वही साबित होगा जो हवायोद में बाजी मारेगा। यूक्रेन को अमेरिका और नेटो से F-16 फाइटर जेट मिलने जा रहे हैं। तसलिए रूसी सेना को आफर दिया गया कि जो F-16 और F-16 लडाकों इमानों को ध्वस्त करेगा उसे करोल पती बना दिया जाएगा। शुन शुन करमारो F-16 करोड़ पती बना देंगे पुत्य। लगभग 900 दिन की जंग के बाद अब लगभग ये साफ को चुका है कि रूस योकरेन जंग में अब वही असली विजेता साबित होगा जो हवाई युत में बाजी मारेगा। अभी तक की जंग में पुतिन ने हमेशा कमांडरों को वार रूम में साफ आदेश दिये हैं कि किसी भी केमत पर योकरेन की हवाई ताकत को हावी मत होने दो। योकरेन ने जितनी बार रूस के अंदर हमले किये हैं उसमें 95 फीजदी से ज़्यादा हमले योकरेन ने अमेरिका और नैटो से मिले ड्रून से किये हैं या फिर नैटो की मिसाइल या हिमार्स जैसे रॉकेट सिस्टम से रूस में तबाही मचाई हैं लेकिन अब योकरेन को अमेरिका और नैटो से एफ-16 फाइटर जिट मिलने जा रहे हैं जो रूस में हजारों किलोमीटर अंदर भुसकर हमला करेंगे रूस के खिलाफ एफ-16 को सेलवर बुलेट यानि चांदी की गोली बताया जा रहा है जो योकरेन को जंग में भारी बढ़त दिला सकता है इस स्वक्त एफ-16 जेट से रूस पर हमले की जोर शोर से तैयारियां चल रही है इसलिए रूसी सेना को ओफर दिया गया है कि जो एफ-16 और एफ-16 लड़ाको विमानों को बस्त करेगा उसे एक करोड़ पती बना दिया जाएगा ज़रा देखिए क्या है ओफर? रूसी सरकारी समाचार एजेंसी तास के मुताबिक रूसी सेना एक F-16 या F-15 फाइटर जेट को हवा में उड़ा देती है तो उसे करोड़ पती बना दिया जाएगा एक F-16 को हवा में तबाह करने पर 15 मिलियन गूबल यानि 1 करोड 42 लाग 17,593 रुपए इनाम के तौर पर मिलेंगे ठीक इसी तरह से अगर रूसी सेना नैटो के बेहत अडवांस टैंक जैसे अमेरिका का अब्राहम टैंक ब्रेटन का चैलेंजर टैंक या फिर जर्मनी के लेपर टैंक को तबाह करते हैं तो उसे 5 लाग रूबल यानि 47 लाग 4,447 रुपए इनाम के तौर पर मिलेंगे अभी तक यूपरेन नैटो के टैंक, मिसाई, ब्रोन और रॉकेट सिस्टम से रूस पर पलतवार कर रहा है लेकिन राश्रपती जैलन्स की पिछले 2 सालों से F-16 फाइटर जेट मांग रहे हैं ताकि रूस की हवाई ताकत का मुखाबला किया जा सके रूस की तरफ से सुकोई और मिग सीरीज के घातक लड़ा को विमानों यूकरेन की चीतड़े उड़ा रखे हैं रूस की फाइटर जेट का मुकाबला यूकरेन नहीं कर पा रहा है इसलिए वाशिंटन डीसी में हुई नैटो की मीटिंग में तै हुआ है कि यूकरेन को F-16 की जबरदस ताकत से लैस किया जाएगा खबर है कि कई F-16 यूकरेन पहुंच चुके हैं और यूकरेन के पाइलट अब रूस पर F-16 से हमला करने को तैयार है हम आपको बता देते हैं कि यूकरेन को कहां कहां से कितने F-16 मिल चुके हैं या फिर मिलने जा रहे हैं इस समय योक्रेन को डच और डैनिस सरकार मिलकर F-16 फाइटर जेट्स दे रहे हैं। कुछ F-16 के योक्रेन पहुंचने का दावा भी किया जा रहा है। दावा ये भी है कि योक्रेन को बहुत जल्द इन फाइटर जेट्स की पहली खेप आधिकारिक तोर पर मिल जाएगी। ट्रांसफर प्रोसेस तेजी से पूरा किया जा रहा है। योरोपी अदेशों ने मिलकर योक्रेन को 85 F-16 फाइटर जेट देने को कहा है। ताकि योक्रेन की ताकत बढ़ सके। इसके अलावा नॉर्वे और बेल्जियम भी 50 से ज्यादा F-16 फाइटर जेट योक्रेन को देने को तैयार है। ये 50 F-16 जेट्स दो हजार अठाइस तक योक्रेन को मिलेंगे। वहीं नॉर्वे अपनी तरब से 22 फाइटर जेट भेजने बाला है। योक्रेन के F-16 को तबाख करने का क्या प्लान बनाया है। लेकिन उससे पहले ये जान लीजिए कि रूस के खिलाफ नैटो के कौन-कौन से देश सबसे ज़ादा एक्टिव होकर योक्रेन की जबरदस्त मदद कर रहे हैं। रूस के जानी दुश्मन चार नैटो देश वैसी तो नैटो में 32 देश हैं। लेकिन नैटो में शामिल चार देश मुक्ष रूप से रूस को हराने के लिए 80 चोटी का जोर लगा रहे हैं। नैटो के ये चार देश हैं अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस और ब्रिटन। अमेरिका ने रूस के खिलाफ मुक्ष रूप से F-16 और हिमार्स रॉकेट को हवाई हमले के लिए उता रहा है। F-16 से यूक्रेन बहुत जल्ड रूस के अंदर हमला करने जा रहा है। जबकि ब्रिटन ने रूस के खिलाफ स्टॉम शेड़ो मिसाइलों को उतारा है, जो यूक्रेन के जरिये रूस पर बड़ा हमला कर रही है। स्टॉम शेड़ो मिसाइलों ने रूस में भारी तबाही मचाई हुई है। वहीं जर्मनी की जमीन से रूस पर अमेरिकी टॉम हॉक्रूस मिसाइलों से हमले हो रहे हैं, जिसकी वज़ा से रूस में भारी तबाही मची है। जबकि फ्रांस की तरफ से स्वचालित हविजर तोपें सीजर को रूस के खिलाब उतारा गया है, जो रूस के अग्रिम सेन ठिकानों को तबाह करने में जुटे है। तरफ से रूस के तरफ से रूस के तरफ से रूस के सामने यूकरीन सेन बेबस है। लेकिन F-16 को लेकर पूरे रूस में खौफ है। यही वज़े है कि रूस F-16 को खास तोर से दबाह करने में जुटे है। ज़रा देखिए F-16 पर करोडों रूपय का इनाम रूस में किसने घोशित किया है। तास के अनुसार 16 जुलाई को रूसियन कंपनी फोर्स ने कहा कि वो किसी भी रूसी फाइटर को 15 मिलियन रूबल यानी 1 करोड 43 लाख रूपय का इनाम देंगे अगर वो F-16 फाइटर जेट को मार गिराता है। तेल ड्रिलिंग एक्क्यूप्मेंट में विशेश अग्यता रखने वाली कंपनी के टॉप अधिकारी एलिया पोटानिन ने ये ओफर दिया है। रूसियन शोद्ना ब्यूट पो व्सीम लिटोविशंग, पो मीस्थाग पोटेंशीन बाजूवान्य एफ-16, बेस्पोसरेटनी पोलिटोविश लिए पोटानि इंफ्रास्टूरी, ती उदार वनी ने प्रिपिन्याएट शोनाइमेंशे ऑस्तानी 2 मीसी, पोस्तीना. वहीं दूसरी तरफ नेटो और अमेरिका किसी भी कीमत पर रूस को हराने में जुटे हैं। हम आपको बता दें कि जुलाई 2014 में अमेरिका के वॉशिंटन डीसी में नेटो शेखत संबिलन हुआ था। जिसमें नेटो की 75 वी वर्षगांट मनाने के दौरान नेटो ने एलान किया था कि हम योक्रेन को जंग हारने नहीं देंगे और रूस को जंग में हरा देंगे। अमेरिका ने योक्रेन के पाइलट को F-16 की ट्रेनिंग दी है। इसके अलाबा अमेरिका अपनी टॉम हॉक मिसाइलें भी रूस के खिलाब उतार चुका है। हैरानी की बात तो ये है कि अमेरिका रूस पर हमला करने के लिए जर्मनी की जमीन का इस्तिमाल कर रहा है। जिसके तहट जर्मनी में टॉम हॉक मिसाइल की तैनाती कर भी गई है। टॉम हॉक क्रूज मिसाइल 1250 किलोमीटर से 2500 किलोमीटर की दूरी तक दुश्मनों को बेदनी की काबिलियत रखती है। टॉम हॉक मिसाइल अपने लक्ष तक सीधे नहीं जाती। इसी कारण टॉम हॉक को किसी एंटी मिसाइल डिफन्स सेस्टम के जर्ये बीच रास्ते में गिराया नहीं जा सकता। और इसे रूस के खिलाफ ब्रहमास्त्र बताया जा रहा है। वहीं ब्रेटन के नए प्रधान मंत्री कियर स्टॉमर ने रूस पर सीधा हमला करने के लिए कहा है। स्टॉम शेडो मिसाइल के जरिये रूस के रणनेतिक ठेकानों को निशाना बनाया जा रहा है। 2023 में ही योक्रेन स्टॉम शेडो मिसाइल से हमले रूस पर कर रहा है। खबर लगातार जा रही है रूकर एक छोड़े से ब्रेक के लिए।